देश की सबसे बड़ी विपक्षी पार्टी Congress और अन्य विपक्षी पार्टियाँ चुनाव की सुचिता पर सवाल उठा रही हैं। विपक्ष electronic voting मशीन यानी ईवीएम के व्यवस्थित तरीके से दुरुपयोग के इल्जाम लगा रहा है। विपक्ष चुनाव आयोग की निष्पक्षता को कटघरे में खड़ा कर रहा है। ईवीएम की बजाय बैलेट से चुनाव करवाने की मांग उठ रही है। ये मामूली बात नहीं है। चुनाव आयोग और केंद्र सरकार दोनों को इस पर गंभीरता से विचार करना चाहिए। आजाद भारत में चुनावों के बाद सत्ता का शांतिपूर्ण और सहज तरीके से हस्तांतरण इसीलिए संभव हो पाया है क्योंकि देश की जनता शांतिपूर्ण और निष्पक्ष चुनाव की धारणा को सहज रूप से स्वीकार करती है। उसको लगता है कि चुनाव निष्पक्ष हुए हैं और चुनाव करवाने वाली संस्था तटस्थ होकर काम कर रही है। अगर किसी भी तरह से या किसी भी वजह से ये धारणा प्रभावित होती है तो लोकतांत्रिक गणराज्य भारत की संविधान आधारित शासन प्रणाली खतरे में आएगी। Congress ने remote EVM को लेकर अपना विरोध दर्ज कराने से पहले कुछ आरोप भी लगाए हैं। गुजरात में विधानसभा चुनाव के बाद Congress ने आरोप लगाया था कि उसने जमीनी स्तर से और अपने कार्यकर्ताओं और उम्मीदवारों से रिपोर्ट ली, जिसमें बताया गया है कि मतदान के आखिरी घंटे में रहस्यमय तरीके से मतदान का प्रतिशत बहुत बढ़ गया। Congress ने आरोप लगाया कि बहुत से मतदान केंद्रों पर आखिरी घंटे में 10 से 12 फीसदी मतदान हुआ। Congress ने यह भी कहा कि जिन मतदान केंद्रों पर आखिरी घंटे में 10 से 12 फीसदी मतदान हुआ, वहां कोई बहुत भारी भीड़ नहीं थी और ना ही कोई लंबी लाइन थी। इस आधार पर Congress ने ईवीएम के व्यवस्थित दुरुपयोग का आरोप लगाया है। इसके अलावा Congress ने VVPAT पर्चियों के मिलान को भी पर्याप्त नहीं बताया। ईवीएम में गड़बड़ी की चिंता में ही बसपा प्रमुख Mayawati ने फिर से बैलेट के जरिए चुनाव करवाने की मांग की है। अब विपक्षी पार्टियों का असली सरदर्द multi constituency electronic voting machine यानी remote EVM का है। विपक्षी पार्टियों ने चुनाव आयोग से कहा कि अगर बैंक में रखा गया रुपया हैक करके निकाला जा सकता है तो वोट की चोरी भी हो सकती है। वहीं चुनाव आयोग का कहना है कि अमेरिका की तरह अर्ली वोटिंग, ऑनलाइन वोटिंग आदि तमाम विकल्पों पर विचार करने के बाद उसने remote EVM को चुना है। लेकिन आयोग को इस मामले में जल्दी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि अभी ईवीएम को लेकर ही राजनीतिक बिरादरी में और समाज के एक बड़े तबके में संशय पैदा हो गया है। जब तक चुनाव आयोग ईवीएम का संशय खत्म नहीं करता और आयोग की निष्पक्षता पर उठ रहे सवाल नहीं सुलझाए जाते, तब तक remote EVM का इस्तेमाल एक खराब आइडिया है। हो सकता है कि आयोग का काम निष्पक्ष हो, लेकिन नागरिकों का विश्वास बनाए रखने के लिए निष्पक्ष होने के साथ-साथ निष्पक्ष दिखना भी जरूरी होता है। दुर्भाग्य से चुनाव आयोग निष्पक्ष नहीं दिख रहा है।